नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश यादव और आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं कुछ नया फीचर, जिसमें मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किसी भी गाने पर अपने बोल कैसे बिठाएं, किसी भी गाने को कैसे गाएं। जैसा आप यूट्यूब चैनल पर अगर जाकर ये देखेंगे कि म्यूज़िक अगर आपको सीखना है तो बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, जिसमें अनेक प्रकार की चीज़ें आपको सिखाई जाएगी। जैसे सरगम कैसे गाते हैं, ताल क्या होता है, अलंकार क्या होता है, सारे गामा पाधा निसा कैसे बजाते हैं, हारमोनियम कैसे बजाते हैं और भी बहुत कुछ। लेकिन कहीं भी आपको ये नहीं बताया जाता है कि किसी गाने को कैसे गाया जाता है। गाने का उदाहरण देकर आज तक किसी ने भी नहीं समझाया है, जो कि मैं आज आपको समझाने वाला हूँ और आगे से मैं इस नए फीचर के साथ आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। जैसा कि अगर दोस्तों आपको किसी भी गाने की प्रैक्टिस करनी है, कोई भी गाना आपको गाना है, तो सबसे पहले उस गाने को आपको अपने दिमाग में इतने अच्छे तरीके से बिठालना होगा कि आपको पूरा गाना याद हो जाए। उस गाने की कम से कम आपको 10 से 15 बार एयरफोन लगाकर आपको अपने गाने को सुनकर अपने दिमाग में उस चीज़ को बिठालना है। उस गाने की सारी लय, उस गाने की सारी धुन, उस गाने के सारे के सारे लिरिक्स आपके दिमाग में होनी चाहिए। और अगर नहीं भी है तो कोई बात नहीं, उस गाने के लिरिक आप नोट डाउन कर लीजिए और उस गाने के करियोके के साथ, जो आपको बहुत सारे यूट्यूब पर भी मिल जाएंगे या स्टार मेकर ऐप या स्म्यूल ऐप में भी मिल जाएंगे। करियोके के सॉन्ग के साथ में आपको लिरिक्स भी मिल जाते हैं, उस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन गाने को गाना कैसे है, अगर आपको किसी भी गाने की प्रैक्टिस करनी है, सबसे पहले आप उस गाने को सुनिए, उस गाने में कहाँ उतार चढ़ाव है उस चीज़ को बारीकी को समझिए और फिर आप उस गाने को अपने प्रैक्टिस में लेकर आइए और फिर उसको परफॉर्म कीजिए करियोके सॉन्ग के साथ। लेकिन अगर आप एक अच्छे सिंगर बनना चाहते हैं तो रटने से काम नहीं होगा, आपको गाने को समझना होगा। और समझने के लिए सबसे पहले आप ओल्ड सॉन्ग, हमारे जो जितने भी लीजेंड सिंगर्स हैं, जैसे मोहम्मद रफ़ी साहब हैं, महेंद्र कपूर साहब हैं, मुकेश जी हैं, लता जी हैं, आशा जी हैं, कविता कृष्णमूर्ति जी हैं, अलका याग्निक जी हैं, श्रेया घोषाल जी, कुमार शानू, उदित नारायण और भी बहुत, मोहम्मद अजीज़ साहब, बहुत हैं जिन्होंने गाने को बहुत अच्छे तरीके से निभाया है, अपनी गायकी को साबित किया है, जिसकी वजह से हम आज उन्हें जानते हैं। अगर आप गाने को सीखना चाहते हैं, बहुत अच्छे तरीके से सीखना चाहते हैं, तो इन पुराने सिंगर के गानों को आप सीखिए। नए सिंगर्स भी बहुत अच्छा गाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कमी होती है, इसलिए नए सिंगर की हम गाना सुनकर उनकी आवाज़ को नहीं पहचान पाते हैं।
तो चलिए आज मैं आपको एक मोहम्मद सॉरी महेंद्र कपूर साहब का एक गाना सुनाता हूँ और उस गाने को कैसे गाएँगे ये बताता हूँ। तो गाना है हमारा, तुम अगर साथ देने का वादा करो, मैं यूँ ही मस्त नगमे सुनाता रहूँ। तुम अगर साथ देने का वादा करो, मैं यूँ ही मस्त नगमे लुटाता रहूँ। तुम मुझे देख कर मुस्कुराती रहो, मैं तुम्हें देख कर गीत गाता रहूँ। तो दोस्तों ये है गाना महेंद्र कपूर साहब का। इसमें देखिए कितना बढ़िया मेलोडी है, कितना बढ़िया गाया है और आप इसके शब्दों को सुनिए, ऐसा लगता है कि ये कविता चल रही है। जैसा कि स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, तुम अगर साथ देने का वादा करो, तो कैसे स्टार्ट करना है, उस गाने को बहुत अच्छे से सुनना है, पाँच बार दस बार, जब तक आपको गाना याद ना हो जाए। गाना याद हो गया, उसके बाद आपको क्या करना है, उस गाने को करियोके पे जाना है। अगर करियोके नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना करियोके के भी उस गाने को गा सकते हैं।